नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel health wise में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि चेस्ट एक्सरे रिपोर्ट देखने का क्या तरीका होता है और साथ में यह भी जानेंगे कि चेस्ट एक्सरे क्या है, कैसे होता है और कौन से लक्षण में करवाया जाता है, कौन कौन सी बीमारी का पता चलता है और कौन कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए, प्राइस कितना होता है और रिपोर्ट समझने का आसान तरीका हम लोग समझेंगे। देखिए दोस्तों, चेस्ट एक्सरे रिपोर्ट को रीड करने के लिए सिंपल स्टेप्स RIP और A B C D E follow किए जाते हैं, जैसे R for rotation, I for inspiration and P for projection और A for airway and V for breathing, C for cardiac and D for diaphragm, E for everything else, bone soft tissue. तो इन सभी स्टेप को डिटेल से समझेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं चेस्ट एक्सरे क्या है, कैसे होता है। देखिए, चेस्ट एक्सरे एक सिंपल सा रेडियोलॉजी टेस्ट है जो chest से संबंधित बीमारी का पता लगाने के लिए किया जाता है, जिसमें मरीज को एक्सरे मशीन के सामने खड़ा कर दिया जाता है, फिर एक्सरे मशीन ऑन करके उसमें एक्सरे किरण छोड़ा जाता है। तो जिस कारण से chest के जो इंटरनल ऑर्गन होते हैं उसका इमेज सामने लगा जो रिसेप्टार होता है उसमें बन जाता है और फिर मशीन की मदद से या कंप्यूटर की मदद से प्रिंट कर लिया जाता है और फिर उसमें एबनॉर्मेलिटी ढूंढा जाता है। और चेस्ट एक्सरे को शॉर्ट फॉर्म में सी एक्स आर भी लिखा जाता है, इसलिए जो doctor हैं अगर किसी को चेस्ट एक्सरे प्रिस्क्राइब करते हैं तो पर्ची पर सी एक्स आर लिखते हैं। अब हम लोग जानते हैं कि चेस्ट एक्सरे कौन-कौन से लक्षण में करवाया जाता है। जब किसी व्यक्ति को छाती में दर्द होता है तो उसमें चेस्ट एक्सरे करवाया जाता है। और यदि किसी व्यक्ति को लंबे समय से खांसी के साथ बुखार है तब भी चेस्ट एक्सरे कराया जाता है। और यदि किसी व्यक्ति को लंबे समय से खांसी अगर आ रही है तब भी चेस्ट एक्सरे कराया जाता है। और अगर किसी व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ है तब भी चेस्ट एक्सरे कराया जाता है। और किसी व्यक्ति को बलगम के साथ अगर खून आता है तब भी चेस्ट एक्सरे कराया जाता है। और छाती में किसी मेडिकल इंस्ट्रूमेंट की पोजीशन जानना हो तो उसके लिए करवाया जाता है, जैसे कोई बच्चा अगर सिक्का निकल गया हो तो उसका पता लगाने के लिए ये टेस्ट करवाया जाता है। अब हम लोग जानते हैं कि चेस्ट एक्सरे से कौन-कौन सी बीमारी का पता चलता है। तो इससे pneumonia का पता चलता है, टीबी का पता चलता है, यानी सीओपीडी यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ का पता चलता है, न्यूमोथोरैक्स का पता चलता है, यानी कार्डियोमेगली यानी आपकी हेड का जो साइज रहता है वो बढ़ जाता है उसका भी पता चलता है, एंड pleural effusion का भी पता चलता है, यानी और lungs कैंसर का भी पता चलता है, यानी रिब केज इंजरी यानी आपके रिब्स केज जो होते हैं उसमें अगर कोई जैसे उसमें टूट टूट जाता है तो उसका भी पता चलता है। अब जान लेते हैं चेस्ट एक्सरे का प्राइस कितना होता है और इसमें क्या प्रिकॉशन होता है। तो इसका प्राइस जो रहता है सात सौ से नौ सौ तक होता है। लेबोरेटरी वाइज इसका जो प्राइस रहता है चेंज हो सकता है। और ये टेस्ट जो रहता है आप खाना खाने के बाद भी करवा सकते हैं। इसके लिए सावधानी जो रहती है, मान लीजिए आप गले में अगर ज्वेलरी पहने हैं तो उसको निकालना पड़ता है, और अगर आप जैसे शर्ट पहने हैं तो उसको भी निकालना पड़ सकता है।
और अगर जैसे मान लीजिए औरतें जो हैं तो उनको बरा उतारने के लिए कहा जाता है और जो हॉस्पिटल में गाउन रहता है उसको पहनने के लिए कहा जाता है।
अब जान लेते हैं x ray film black and white क्यों हमें दिखता है। ऐसा इसलिए क्योंकि हमारी छाती के अंदर जो lungs होता है, हार्ट होता है, हवा होता है, पानी होता है, ब्लड होता है और हड्डी, ये सभी जो हैं ऑब्जेक्ट होते हैं जिसका घनत्व अलग अलग होता है। एक्सरे किरण की एक खासियत होती है, ये ऑब्जेक्ट के घनत्व के अनुसार उसमें अवशोषित होता है, यानी कि जिसका जितना ज़्यादा घनत्व होगा, यानी ज़्यादा से ज़्यादा घनत्व वाले ऑब्जेक्ट एक्सरे किरण को ज़्यादा अवशोषित करते हैं और कम घनत्व वाले ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो एक्सरे किरण को कम अवशोषित करते हैं। इस कारण से कम घनत्व वाले ऑब्जेक्ट जो होते हैं उसमें किरण जो है एक्सरे का आर पार निकल जाते हैं, इस कारण से वह ब्लैक कलर का दिखता है। और जो अवशोषित कर लेता है वो वाइट कलर का दिखता है। और जो मेटल होता है उससे डेंसिटी जो होता है बहुत ज़्यादा होता है, तो मेटल जो है एक्सरे किरण को बहुत ज़्यादा अवशोषित कर लेते हैं, इस कारण से वह ब्लैक और वाइट दिखता है। और जो बोन का डेंसिटी और मेटल के डेंसिटी के मुकाबले जो कम होता है, तो इस कारण से वहाँ मेटल जो होता है थोड़ा कम एब्जॉर्प्शन होता है एक्सरे किरण का, इसलिए वो वाइट दिखता है। और जो एयर होता है उसका सबसे कम डेंसिटी होता है, तो इस कारण से एक्सरे किरण का एब्जॉर्प्शन बहुत कम होता है। और जो टिश्यू होते हैं उसमें एयर के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा डेंसिटी होता है, जिस कारण से वह ग्रे कलर का दिखाई देता है। और जो हार्ट होता हो तो हार्ट के अंदर जो ब्लड होता है वो एक्सरे किरण को अवशोषित कर लेता है, इस जो इससे हमें यह वाइट दिखाई देता है। और जो lungs होता है उसके अंदर जो एयर होता है वो एक्सरे किरण को कम अवशोषित कर पाता है, जिस कारण से वह हमें ब्लैक दिखाई देता है।
अब जानते हैं चेस्ट एक्सरे किन किन पोजीशन में होते हैं। तो चेस्ट एक्सरे मोस्टली तीन पोजीशन में होते हैं। पहला है PA, दूसरा है AP और तीसरा है Lateral View. लेकिन सबसे स्टैंडर्ड जो पोजीशन होता है, जो सबसे ज़्यादा करवाया जाता है, वो है PA व्यू होता है। ए फॉर होता है एंटीरियर, कहने का मतलब शरीर के आगे का हिस्सा यानी छाती का जो हिस्सा होता है वो एंटीरियर का हिस्सा होता है। और पी का मतलब होता है पोस्टीरियर, मतलब बैक साइड यानी जो शरीर के पीछे का हिस्सा होता है यानी पीठ का हिस्सा, वो होता है पोस्टीरियर। और एल फॉर जो होता है लेटरल यानी टिल्ट पोजीशन जो होता है वो होता है लेटरल वाला जो रहता है हिस्सा होता है। और पीए का मतलब होता है एंटीरियर व्यू और AP का मतलब होता है पोस्टीरियर व्यू। इस पोजीशन में क्या होता है, पेशेंट जो का जो छाती होता है वो ऐसे खड़ा होता है, यानी उसका जो छाती होता है यानी उसकी आगे का हिस्सा जो होता है वो एक्सरे मशीन की तरफ होता है। इसमें जो एक्सरे बीम जो होता है वो यानी फ्रंट से बैक साइड की ओर ट्रेवल करता है। और पीए व्यू का मतलब है पोस्टीरियर एंटीरियर। इसमें क्या होता है, पेशेंट जो है उसका जो पीठ है या बैक साइड होता है वो एक्सरे मशीन की तरफ होता है और जो एक्सरे बीम होता है वो बैक से फ्रंट की तरफ मूव करता है। सबसे स्टैंडर्ड जो तरीका होता है चेस्ट एक्सरे करवाने का या lungs का साइज देखने का वो है पीए व्यू। और AP व्यू में क्या होता है, इसमें जो है lungs का साइज थोड़ा नॉर्मल से बड़ा दिखता है क्योंकि उसका गैप थोड़ा ज़्यादा होता है, तो सबसे अच्छा पोजीशन जो है वो पीए व्यू होता है। अब हम लोग जानते हैं चेस्ट एक्सरे का फिल्म हमें कैसे रीड करना। तो सबसे पहले
पेशेंट को आइडेंटिफाई करना है कि पेशेंट जो है एक्चुअल में उसी पेशेंट का एक्सरे है या किसी और पेशेंट का। तो सबसे पहले हमें नेम चेक करना है और डेट ऑफ बर्थ चेक करना है और उसका U H I D number match करेंगे कि पेशेंट का एक्सरे है कि या दूसरे पेशेंट का एक्सरे है। दूसरी बात जो है, हम डेट और टाइम चेक करेंगे ये देखने के लिए एक्सरे काफ़ी पुराना तो नहीं है। उसके बाद हमें ये देखना है कि जो है पेशेंट का लेफ्ट साइड कौन सा है और राइट साइड कौन सा है। तो हमें ऐसा इसलिए करना है कि पेशेंट मान लीजिए हमारे सामने खड़ा है तो उसी के हिसाब से हमें एक्सरे देखना है। तो हमारा जो राइट साइड होगा वो पेशेंट का लेफ्ट साइड होगा और हमारा जो लेफ्ट साइड होगा वो पेशेंट का राइट साइड होगा। इसके बाद हमें आइडेंटिफाई करना है कि कौन से पोजीशन में एक्सरे लिया गया है और किस कंडीशन में है, कौन से पोजीशन में एक्सरे हमारे पास आया है। और हमें एक्सरे मान लीजिए हम करवाएं या आप करवाएं तो उसमें P A view, A P view और Lateral View है, तो हमें कैसे चेक करना है। इसके बाद चेक करना होता है इमेज का क्वालिटी कैसा है। उसके लिए क्या देखा जाता है, तो उसके लिए Rotation देखा जाता है, Inspiration देखा जाता है एंड Projection देखा जाता है। तो इसको भी हम डिटेल्स में जानेंगे। तो देखिए, और फॉर होता है Rotation. Rotation में यह देखा जाता है कि ट्रेकिया कहीं रोटेट तो नहीं हुआ है, अगर हुआ है तो किस बीमारी के कारण हुआ है, या एक्सरे के दौरान पेशेंट के टेढ़ा खड़े होने के कारण हुआ है। और यदि पेशेंट एक्सरे के दौरान रोटेट हो गया हो तो दोबारा उसको एक्सरे कराने की सलाह देनी चाहिए, नहीं तो इस केस में यह कमेंट कर पाना मुश्किल हो जाता है कि बीमारी के कारण ट्रेकिया का Rotation हुआ है या एक्चुअल में पैथोलॉजी के कारण ट्रेकिया का Rotation हुआ है। और तो Rotation देखने के लिए सबसे बेस्ट तरीका जो होता है वो ट्रेकिया का पोजीशन जो होता है वो सीधा होना चाहिए। अगर वो सीधा नहीं है तो हमें देखना होता है, तो उसके लिए हमें क्या देखना होता है, तो ट्रेकिया में जो रहता है
स्पाइनस प्रोसेस होता है उसका, या जो क्लेविकल बोन जो होता है उसके बीच में इक्वल डिस्टेंस होना चाहिए। अगर इक्वल डिस्टेंस में है तो इसका मतलब पेशेंट सही खड़ा हुआ था। जैसा कि एक छोटा बच्चा है, इसमें आप फिगर में देख सकते हैं, ये इस बच्चे का सीधा खड़ा नहीं हुआ, यानी ये बच्चा सीधा खड़ा नहीं हुआ और बच्चे का जो है वो ट्रेकिया रोटेट हो गया, जिस कारण से उसका ट्रेकिया जो है टेढ़ा हो गया। और क्लेविकल बोन और स्पाइनस प्रोसेस के बीच में डिस्टेंस है वो इक्वल नहीं है, और इसमें भी पेशेंट जो है वो स्ट्रेट में जो इसका ट्रेकिया है वो रोटेट हो गया है, फिगर में आप देख सकते हैं।
I for inspiration होता है। Inspiration का मतलब है पेशेंट जो है एक्सरे के दौरान जो है सही से सांस रोक के रखा या नहीं रखा। इसके लिए हमें यह देखना पड़ता है कि जो पेशेंट का चेस्ट एक्सरे में पाँच से छः एंटीरियर रिब्स दिख रहे हैं या नहीं दिख रहे हैं। अगर दिख रहा है तो पाँच से छः एंटीरियर रिब, तो इसका मतलब पेशेंट सही से सांस रोक कर रखा हुआ है। और अगर आठ से दस पोस्टीरियर रिब हमें देखना चाहिए, तो अगर ये नहीं दिख रहा है तो जैसे मान लीजिए पेशेंट सही से सांस रोक के नहीं रखा है। अगर lungs पूरी तरह से एक्सपॉन्ज यानी एक्सपोज है तो इस तरह में जो इमेज दिखाई दे रहा है आप, तो पेशेंट सांस रोक के नहीं रखा है, तो इस तरह से आपको इमेज दिख रहा होगा। और इस इमेज में आप देखिए जो है ग्यारह रिब्स हैं, तो इसमें आप जो है पोस्टीरियर रिब देखते हैं तो छः रिब्स जो हैं पोस्टीरियर हैं, तो इसमें दोबारा आपको एक्सरे कराने की सलाह देनी चाहिए।
P for projection या पेनिट्रेशन। तो देखिए Projection का मतलब होता है एक्सरे बीम chest को कितना एक्सरे एक्सपोज किया है, या एक्सरे किरण ज़्यादा एक्सपोज होता है तो इस तरह की इमेज दिखाई देता है, आप फिगर में देख सकते हैं। यदि कम एक्सपोज होता तो इस तरह का इमेज हमें दिखाई देता है। तो एक्सरे इमेज में ना तो ज़्यादा ओवर एक्सपोज होना चाहिए और ना ही ज़्यादा अंडर एक्सपोज होना चाहिए। ये जो इमेज आप देख रहे हैं इसमें पूरी तरह से सही से एक्सपोज नहीं हुआ है, तो ये दोनों की जो है क्वालिटी ठीक नहीं है। आपको फिर से या दोबारा एक्सरे करवाना चाहिए।
एक्सरे फिल्म की क्वालिटी और पेशेंट आइडेंटिफाई करने के बाद हम लोग A B C D E approach पर आते हैं। देखिए यहाँ पर ए फॉर एयरवे होता है, इसके अंदर हम ट्रेकिया देखते हैं, कैरिना देखते हैं एंड ब्रोंकाई देखते हैं एंड हाइलर देखते हैं। और नेक्स्ट है बी फॉर होता है ब्रीदिंग, इसके अंदर हम lungs देखते हैं, फील्ड देखते हैं एंड प्लूरा देखते हैं। एंड नेक्स्ट है सी फॉर कार्डियक, इसके अंदर हम देखते हैं हेड की साइज एंड हेड का बॉर्डर देखते हैं। नेक्स्ट है डी फॉर डायफ्राम, इसके अंदर हम पोजीशन देखते हैं, शेप देखते हैं एंड कॉस्टोफ्रेनिक एंगल यानी इसको सीपी एंगल भी बोलते हैं एंड कार्डियोफ्रेनिक एंगल भी देखते हैं। अब नेक्स्ट है ई, ई फॉर होता है एवरीथिंग एल्स, इसके अंदर हम देखते हैं mediastinal and contours, bone, soft tissue, tubes, device, metal, इसके अंदर ये सब हम देखते हैं।
ए फॉर एयरवे होता है, इसमें ट्रेकिया का डेविएशन देखा जाता है कि किस कारण से ट्रेकिया का डेविएशन हुआ है। तो ट्रेकिया को कोई चीज़ पुश कर रहा है या पुल कर रहा है तो ट्रेकिया का डेविएशन हो जाता है। तो इस इमेज में आप देखेंगे ट्रेकिया जो है नॉर्मल है, लेकिन इस इमेज में pleural effusion के कारण जो, जो ट्रेकिया है और इस इमेज में lungs का कोलैब हो गया है, तो इस कारण से ट्रेकिया को अपनी ओर जो है पुल कर रहा है।
बी फॉर ब्रीदिंग होता है, इस स्टेप में हम lungs फील्ड और प्लूरल फील्ड देखते हैं कि lungs फील्ड क्लियर है या नहीं है, क्योंकि lungs फील्ड में एयर होने के कारण lungs फील्ड जो है वो ब्लैक दिखता है, लेकिन ब्लैक होने की वजह से अगर वो वाइट दिखे तो वहाँ पे एबनॉर्मलिटी का साइन होता है। जैसा कि इस इमेज में हमें दिख रहा है कि यह एक नॉर्मल इमेज है और ये नॉर्मल इमेज है तो इसमें आप देखेंगे जैसे lungs जोन जो होता है उसमें थोड़ा वाइट दिख रहा है, तो इसका मतलब है इमेज में जो है वो कुछ एबनॉर्मलिटी या pneumonia की शिकायत हो रहा है।
सी फॉर कार्डियक होता है, कार्डियक में हेड का बॉर्डर देखते हैं और साइज और शेप देखते हैं। तो अगर हेड का साइज बढ़ जाता है तो उसे हम कार्डियोमेगली बोलते हैं। और हार्ट फेलियर के केस में हेड का साइज जो है वो बढ़ जाता है। जैसा कि इस इमेज में आप देखेंगे तो हेड का साइज नॉर्मल है, ये जो यहाँ से यहाँ तक का एरिया है उसे हम कार्डियो एरिया बोलते हैं और ये जो एरिया है उसे हम थोरेसिक एरिया भी बोलते हैं। तो इन दोनों का जो रेट रेशियो होता है वो होता है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और हेड का जो साइज़ है वो पी ए व्यू में परफेक्ट पोजीशन आता है, क्योंकि पोस्टीरियर और एंटीरियर पोजीशन में जो होता है पेशेंट का जो हेड जो होता है वो रिसेप्टार के बिल्कुल क्लो-, क्लोज होता है। तो एक्चुअली में हेड का साइज जो होता है वो एक्सरे व्यू में दिखता है। जो AP व्यू होता है उसे हेड रेसेप्टार से थोड़ा दूर होता है, तो जिस कारण से हेड का साइज थोड़ा बड़ा दिखता है। डी फॉर डायफ्राम होता है। इस स्थिति में हम डायफ्राम का शेप और पोजीशन देखते हैं। तो डायफ्राम हमारा यहाँ पर जो नीचे पोजीशन है उसे नॉर्मली में होता है। राइट साइड का जो डायफ्राम होता है वो ऊपर उठा होता है क्योंकि वहाँ पे लीवर होता है, और लेफ्ट साइड का जो डायफ्राम होता है वो थोड़ा नीचे होता है। तो इस स्टेप में हम सीपी एंगल देखते हैं। सीपी एंगल का मतलब होता है कॉस्टोफ्रेनिक एंगल होता है, और ये जो एंगल होता है इसको हम कॉस्टोफ्रेनिक एंगल बोलते हैं। तो इस इस साइड में एकदम इस तरह से दिखना चाहिए जो एकदम से नॉर्मल होता है। लेकिन अगर सीपी एंगल नहीं दिखता है तो इसका मतलब है वहाँ पे पानी भरा हुआ है। तो इस तरह से आप जो है फिगर में देख सकते हैं। इसके बाद ई फॉर एवरीथिंग देखते हैं, यानी उसके अलावा जितने भी चीज़ें होते हैं इसमें हम देखते हैं, जैसे सॉफ्ट टिश्यू हो गया, बोन हो गया, मेटल हो गया, और सब चीज़ें देखते हैं। कहीं मान लीजिए हड्डी फ्रैक्चर हो ना हुई हो उसको देखते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि किसी और के काम आ सके। और दोस्तों अगर आपको किसी प्रकार का डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।